Channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video are made for Scorpio. वृश्चिक राशि के जातकों का कैसा जाएगा समय? तो यहाँ पे जो मैसेजेस आपके सितंबर मंथ में हैं वो ये हैं कि इस वक्त आपको आ, अपने आप को क्लीन रखना है और अपनी एनर्जी को रिस्टोर करके रखना है। क्लीन का मतलब ये नहीं कि आप केवल नहाते धोते रहिए, नहीं, वो तो आप अपना करेंगे डेली उसमें, लेकिन क्लीन का मतलब ये है कि अपने जो हार्ट एंड माइंड का जो ये चक्रा है इसको आप क्लीन करके रखिए, मेडिटेशन करिए, थिंक करिए मेडिटेशन के वक्त कि मेरे अंदर से नेगेटिव एनर्जी सब जा रही है और पॉजिटिव एनर्जी मेरे अंदर आ रही है। ये एक मेडिटेशन करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत इसमें अच्छे मैसेजेस थे और इम्पॉर्टेंट मैसेजेस आप लोग के लिए आए हुए थे कि इस वक्त अपने आप को क्लीन रखिए, थोड़ा सा रिलैक्स रहिए, टेंशन फ्रस्ट्रेशन ये सब लेने की कोई ज़रूरत नहीं, हो सकता है हो, नो डाउट, क्योंकि इसमें दिखता भी है कि आने वाले उसमें सितंबर के मंथ में बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आपको अपने दुश्मनों की असलियत पता चले। हो सकता है कोई व्यक्ति आपको पता चले कि ये तो कुछ ठीक नहीं लगता, ये मेरा दुश्मन है क्या, हो सकता है कि वो हो, क्योंकि यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि एंजल्स आपको रिवील करेंगे उसकी असलियत, रिवील होगी उसकी असलियत आपके सामने आएगी ऐसे व्यक्ति की। तो दूर रहिए, रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है कि गुस्सा करने लगे उसके ऊपर। असलियत आ गई ना आपके सामने, बस उतना काफ़ी है, रिएक्ट मत करिएगा। क्योंकि इस वक्त यहाँ पे भी मैसेज है कि आपको क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी है, अपनी एनर्जी को रिस्टोर करके रखिए, इधर उधर की चीज़ों में वेस्ट मत करिए कि वहाँ वहाँ चले गए, वहाँ थोड़ा सा पंचायत हो गई, थोड़ा सा बुराई कर लिया वहाँ पे, नहीं, यहाँ इन सब चीज़ों में प्लीज़ अपनी एनर्जी वेस्ट मत करिए। आपकी अपनी ऑरा की एनर्जी और आपकी अपनी चक्रों की एनर्जी, ज़्यादातर लोगों के चक्रास ब्लॉक्ड होते हैं आजकल और ऑरा बिल्कुल क्लीन नहीं होता, एकदम एनर्जी जो है आसपास लोग सक कर चुके होते हैं। तो रेकी हीलिंग के थ्रू क्लींजिंग, वैसे तो यहाँ पे मैसेज है क्लींजिंग का आया हुआ है और रिस्टोर करने का एनर्जी का आया हुआ है, तो मैं तो आपको यही सलाह दूँगी कि अपनी रेकी हीलिंग करवाइए, मैं भी करती हूँ, करवा सकते हैं। और इससे क्या होगा, आपकी एनर्जी जो है जल्दी लोग जो है सक नहीं करेंगे। आपको जैसे होता है ना कि आप थके हारे चले आ रहे हैं घर से, कहीं से मिल करके कई लोगों से, और फ्रस्ट्रेटेड हैं बहुत ज़्यादा कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, तो वो जो थकावट है वो ज़्यादातर आपने काम को ज़्यादा नहीं किया, आपको मालूम है काम छोटा सा था, लेकिन फिर भी आप थके हुए से नज़र आते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी ऑरा की एनर्जी सक हो चुकी, लोग आपको नज़र लगा चुके, नज़र आपको लगा चुके। कभी-कभी लोग, जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ब्लैक मैजिक भी करते हैं, तो वो आपकी वशीकरण भी करते हैं। तो ये सब चीज़ें असलियत है, होता है ये सब चीज़ें। तो उससे क्या होता है कि काम तो छोटा सा हुआ, लेकिन फिर भी आपको एनर्जी फील ही नहीं होती। कहाँ से होगी जब एनर्जी आपकी सक्ड हो चुकी है, लोग आपकी एनर्जी को सक कर चुके हैं, नज़र लगा चुके हैं, तो कहाँ से होगा? तो अपने ऑरा को क्लोज करना ज़रूरी है। ये रेकी हीलिंग के थ्रू होता है। नहीं करवा पा रहे हैं कोई बात नहीं, वैसे मैं यही एडवाइस करूँगी कि करवाना चाहिए क्लींजिंग का, क्योंकि मैसेज आया हुआ है आपके लिए। यहाँ पे मैसेज ये है, एक मुहावरा है ना, यहाँ पे मुहावरे के तौर पे यहाँ पे मैसेज आया हुआ है कि अपनी खुद की टेबल खाली है तो आप दूसरों को क्या परसेंगे, क्या देंगे? तो ये चीज़ है। तो आपके अंदर जो एनर्जी है वो खुद की एनर्जी आपके अंदर नहीं है तो आप अपने काम पे कैसे ध्यान देंगे? और लोग की हेल्प कैसे करेंगे? और लोग को सपोर्ट कैसे करेंगे? रिश्ते कैसे संभालेंगे? तो इसीलिए यहाँ ये मैसेज आ रहा है how can you feed others when your own table is empty आपकी खुद की टेबल यहाँ पे खाली पड़ी हुई है, आप दूसरों को कैसे परसोगे, कैसे दे पाओगे, कैसे अच्छी चीज़ें अपने लाइफ में इनकलकेट कर पाओगे? सब नेगेटिव लोग घुस जाएँगे, सब नेगेटिव नेगेटिव होने लगेगा। प्लीज़ इसको थोड़ा सा अवॉइड करिए, अपने आप को हील करके रखिए, मेडिटेशन करिए, ओम मंत्र का जाप करिए, मंत्रों का जाप करिए, गॉड से प्रेयर करिए कि वो आपकी हेल्प करें। बहुत संभावना है, अगर आप स्पिरिचुअल हैं, बहुत अच्छी बात है, तो आपको यहाँ पे मैसेज है कि आपके सामने असलियत भी आएगी आपके दुश्मनों की। मैं तो आपको एडवाइस करूँगी कि आप प्लीज़ थोड़ा सा जो है कुछ वर्कआउट करिए अपने ऊपर, क्योंकि सितंबर मंथ में यहाँ पे दिखाता है कि आपकी एनर्जी जो है बहुत लोग सक करने के लिए आएँगे। तो खैर जो भी हो आपके ऊपर है। यहाँ पे ये भी मैसेज है कि इस वक्त आपकी जो इनर सोल है वो आपको एडवाइस करेगी। जैसे होता है ना, कई बार मन में विचार आता रहता है कि इनर सोल बहुत बार आपको एडवाइस करती है कि ऐसे करो, ये तुम्हें करना चाहिए, ऐसे सही है। तो अपनी मन की बात ज़रूर सुनिए, अंतरात्मा की आवाज़ को ज़रूर सुनिए। यहाँ पे ये स्पिरिट का मैसेज आया हुआ है कि जो भी डिसीजन इस वक्त आप लेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा, वो सही होगा। और अपने आप पे विश्वास रखिए, ट्रस्ट रखिए अपने लाइफ पार्टनर के साथ, जो जो आपका इतना ज़्यादा डिवोटी है वो पर्सन आपके लिए दिन भर आपके लिए सोचता रहता है, पॉजिटिव सोचता है, ऐसे लोगों के साथ रहिए, उठिए बैठिए, उनके साथ एक विश्वास कायम करिए और ख़ुद पे भी विश्वास करिए कि आपको क्या पसंद है, क्योंकि सेल्फ लव का कार्ड इसमें आया हुआ है। कई लोगों को सेल्फ लव का मतलब नहीं पता होता है। मैं बता दूं कि सेल्फ लव का मतलब होता है कि अपने आप से प्यार करना, अपने आप पे ध्यान देना कि आपको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, और नेगेटिव चीज़ों को बिल्कुल भी हटा के बाहर फेंक देना। ऐसा नहीं कि नेगेटिव चीज़ों की तरफ आपको लैकिंग हो रहा है तो आप उधर चले जाएं, ये कहने का मतलब नहीं है। सेल्फ लव वो नहीं है। Love yourself that means कि आप अपनी टेक केयर, आप आप अपनी अपनी देखभाल करें, डाइट अच्छे से लें, पॉजिटिव चीज़ों की तरफ जाएं, पॉजिटिव थिंग्स को देखें, गार्डन में घूमें, कुछ अच्छी किताबें पढ़ें, कुछ अच्छे जो है मूवीज़ को देखें, तो ये सब चीज़ें करिए। और इस वक्त आपके सितंबर मंथ में आ, कुछ खुशखबरी आ सकती है, कुछ भी आपके रिलेटिव्स में, फ्रेंड सर्कल में, अगर आप कपल्स हैं, अगर आप प्रेगनेंसी के लिए यहाँ पे अगर आप जो है वो प्लानिंग बना रहे हैं या सेकंड बेबी के लिए प्लानिंग बना रहे हैं, तो एक अच्छा समय है, प्लानिंग आप बना सकते हैं। बहुत पॉसिबिलिटीज़ है कि आपके अंदर खुशियाँ आएंगी, घर में खुशियाँ आएंगी, आपके हैप्पी रहेंगे, आपके रिलेशनशिप में यहाँ मैसेज दिखा रहा है। और आपके यहाँ पे ये भी मैसेज है कि इस वक्त जो भी आपके लाइफ में घटित होगा उसको आप एक्सेप्ट कर लीजिए ऐसे कि ऐसे ही, क्योंकि इस वक्त आप अपने सितारे बहुत ज़्यादा चेंज नहीं कर पाएंगे। कोई जना ऐसा यहाँ पे ज़रूर आपको हाथ पकड़ेगा कि आओ तुम्हारी मैं मदद कर देता हूँ या कर देती हूँ, उसका हाथ पकड़ लीजिएगा। ये नहीं कि उसको हटा दिया कि नहीं नहीं मैं खुद कर लूँगा, रहने दो, अरे उसका दिल टूट जाएगा। हो सकता है वो आपको प्यार करता हो, आपको सपोर्ट करता हो, तो इसीलिए उसका हाथ को एक्सेप्ट करिए और उसकी भी आप हेल्प करिए, उसको एक्सेप्ट करिए उस पर्सन को अपने लाइफ में जो विश्वसनीय है। आपकी अंतरात्मा, जैसे मैंने आपको बताया प्रोसेस बाय प्रोसेस, बस वैसे ही करते चले जाएगा। मेडिटेशन करिए करिए, ये लाइन से जो आपके पास मैसेजेस आ रहे हैं ऐसे ही करते चले जाएंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक अंदर आपके अंदर एक भूख दिखा रहा है किसी चीज़ की, जैसे होता है ना कि किसी चीज़ को पाके ही रहना चाहे जो हो जाए, तो बस किसी ऑब्जेक्ट को, किसी थिंग को, या कुछ सक्सेस पाना चाह रहे हैं किसी अपने काम पे, या उस पर्सन को हासिल करना चाह रहे हैं, लाइफ में आ जाए किसी तरीके से, तो ये एक हंगर दिखा रहा है। अच्छी चीज़ है, लेकिन मैं आपको वार्न कर दूं कि नकारात्मक सोच के साथ किसी चीज़ के लिए भूख मत रखिएगा। रखिए हंगर, रखिए एक इच्छा शक्ति रखिए, लेकिन अच्छी चीज़ों पे रखिए ताकि आप ना डैमेज हो जाएं, क्योंकि आपको बचाना ज़रूरी है। सेल्फ लव यही होता है। सेल्फ लव का मतलब ये होता है कि आप अपने बारे में अगर वाकई में सच्चा सोचते हैं कि हाँ अच्छा मेरे साथ हो, तो अच्छी चीज़ों को भी तो, अच्छे कर्मों को भी तो करिए ना। वो हंगर आपका पॉजिटिव की तरफ होना चाहिए, ना कि नेगेटिव की तरफ। तो I think the message is very clear from the divine energies. Thank you so much.